SIKSHA SUDHar rojgar, बदलाव की नई आवाज़। STET परीक्षा 2019 25 सितंबर अंतिम तिथि आज समाप्त हो गई। तारीख जो बढ़ने की बात हो रही थी वो नहीं बढ़ी। अभ्यर्थी अब निराशा के अंधकार में डूब रहे हैं और आगे आंदोलन और हाई कोर्ट जाने की बात कर रहे हैं। STET परीक्षा 2019 तिथि नहीं बढ़ी, अब आगे क्या, ये बड़ा सवाल है। और आज SIKSHA sudhar rojgar आपको इस सवाल का हल ढूँढने में मदद करने वाला है, क्योंकि 2019 STET परीक्षा की तिथि निर्धारण के लिए दिन रात अथक प्रयास किया गया कि तारीख बढ़े फॉर्म भरने की और अभ्यर्थी जो विभिन्न मांगों को लेकर लगातार प्रदर्शन और आंदोलन में थे उनको उनका हक मिले। पर STET परीक्षा 2019 की तिथि नहीं बढ़ी और अब अभ्यर्थी हाई कोर्ट का सहारा लेना चाहते हैं। पर क्या हाई कोर्ट का सहारा लेना सही है? क्या अभ्यर्थियों को इंसाफ मिलेगा? ये बड़ा सवाल अब अभ्यर्थियों के सामने है, क्योंकि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जो भी कोर्ट हो, वहाँ पर जाने के बाद अभ्यर्थियों का आर्थिक रूप से शोषण भी हो सकता है और शारीरिक रूप से भी शोषण हो सकता है, क्योंकि केस होने के बाद अभ्यर्थी मानसिक प्रताड़ना से गुजरते हैं, साथ में आर्थिक रूप से भी पिछड़ते हैं। SIKSHA sudhar rojgar ने इससे पहले BIHAR TET 2017 पीड़ित अभ्यर्थियों को इंसाफ दिलाने के लिए केस किया था, जिसमें जीत हासिल हुई और जीत के बाद बीएसईबी बोर्ड पर अब दबाव है कि गलत प्रश्नों के बदले अंक बोर्ड को देना होगा। अब STET परीक्षार्थी जो पिछले कई दिनों से आंदोलनरत थे, अब कोर्ट केस की बात कर रहे हैं। SIKSHA sudhar rojgar आपसे आह्वान करता है कि पहले इस सिलसिले में आप एक बैठक कर लें, बैठक के बाद आप आगे का रास्ता चुनें, क्योंकि यहाँ से जो भी रास्ता आपके लिए निकलेगा वो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। STET 2019 आंदोलन वर्सेस STET परीक्षा 2019 केस। आज एक बड़ा सवाल हमारे और आपके बीच मुंह बाय खड़ा है कि क्या अब STET पीड़ित अभ्यर्थी कोर्ट में जाएं या तमाशा देखें। इस सवाल के जवाब के लिए SIKSHA sudhar rojgar ने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है और आप पीड़ित अभ्यर्थियों से ये आह्वान करता है कि आप सभी एकजुट होकर STET पीड़ित अभ्यर्थी एक साथ आएँ और आगे क्या करना है इस पर चर्चा करें, क्योंकि पीड़ित अभ्यर्थी जो भी आगे कदम बढ़ाएंगे उससे आर्थिक, शारीरिक और मानसिक रूप से उनको बहुत कुछ झेलना होगा। कुछ पीड़ित अभ्यर्थी आनन फानन में केस के लिए अभ्यर्थी को आगे आने के लिए कह रहे हैं, पर कोई भी मसला बिना सोचे समझे हल नहीं होता। इसके लिए विचार विमर्श जरूरी है। SIKSHA sudhar rojgar पिछले ढाई तीन सालों से पटना हाई कोर्ट को देख रहा है और विभिन्न केसों के माध्यम से विभिन्न वकीलों से भी हमारी चर्चा होती रहती है। और हाई कोर्ट में 2017 बिहार टीईटी केस के अलावा भी और भी केसों के फाइलिंग में हमने बहुत मदद किया और बहुत सारे अभ्यर्थी इंसाफ भी पा चुके हैं और आगे भी हम शिक्षा में सुधार के लिए कार्य करते रहेंगे। ऐसे में 2019 बिहार टीईटी एस टीईटी पीड़ित अभ्यर्थी अब हमारे ग्रुप में जुड़ें और ग्रुप में जुड़ने के बाद पहले विचार विमर्श करें कि आपको आगे करना क्या है। बिना राय मशवरे के सीधे हाई कोर्ट में कूद जाना आग में कूदने के बराबर है, क्योंकि हाई कोर्ट में तरह तरह के ऐसे नज़ारे आपको देखने को मिलेंगे जिसे देखने के बाद आप समझेंगे कि केस करना बहुत आसान है, पर केस को सही दिशा में ले जाना बड़ा मुश्किल है। इससे पहले 2017 बिहार टीईटी केस में भी SIKSHA sudhar rojgar के अलावा बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थियों ने गुट बनाया जो केस लड़ना नहीं जानते थे और पटना हाई कोर्ट में अभ्यर्थियों से दस दस हज़ार रुपये लिए गए और लाखों रुपए उगाही के बाद केस डिसमिस हुआ है। आपको बता दें कि पंद्रह जीरो चार और ग्यारह छप्पन दो केस थे बिहार टीईटी 2017 के। जिस अभ्यर्थी ने किया था उसका दावा था कि हम केस जीतेंगे, पर अभ्यर्थी ने दस दस हज़ार रुपये पीड़ित अभ्यर्थियों से लिए और अभ्यर्थी आज अपने आप को ठगा सा महसूस कर रहे हैं। इसलिए किसी को भी पैसा देने से पहले आप सोच विचार लें और सही निर्णय लें। हमने 2017 बिहार टीईटी पीड़ित अभ्यर्थियों का केस लड़ा है और हमने देखा है कि क्या होता है पटना हाई कोर्ट में। ऐसे में एक व्हाट्सएप ग्रुप हमने बनाया है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसमें क्लिक करके जुड़ सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो लिंक है।
और जुड़ने के बाद आप अपनी राय दें कि आप क्या चाहते हैं। हमारा संपर्क सूत्र भी आपके स्क्रीन पर है। पिछले दिनों अत्यधिक कॉल आने के कारण हमने बहुत सारे अभ्यर्थियों का कॉल नहीं लिया और आपके आंदोलन पर ज़्यादा ध्यान दिया, पर अब जबकि आंदोलन ख़त्म हुआ है और अब आप पीड़ित अभ्यर्थियों को सलाह की ज़रूरत है, siksha sudhar rojgar आपकी सहायता ज़रूर करेगा। आपके स्क्रीन पर जो संपर्क सूत्र है आप उस पर भी कॉल कर सकते हैं। साथ में डिस्क्रिप्शन में जो व्हाट्सएप लिंक है उस पर क्लिक करके ग्रुप में जुड़े। हमने जो पटना हाईकोर्ट में केस किया था उसका डिटेल हम आपको दे रहे हैं, आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर। हमारा केस नंबर था सी डब्ल्यू जे सी इक्कीस इक्कीस एक ऑब्लिक दो हज़ार अट्ठारह। नीरज कुमार मेरा नाम आप देख सकते हैं। और आप देखेंगे केस डिस्पोज्ड। डिस्पोज्ड का मतलब होता है कि केस ख़त्म हुआ। और आगे हम आपको केस का ऑर्डर भी दिखाते हैं, जजमेंट की कॉपी भी दिखाते हैं, जिससे आप समझ पाएँ कि हमने केस किया भी और केस जीता भी। और विभिन्न अखबारों में, पटना के विभिन्न अखबारों में खबर छपी थी कि बिहार टीईटी 2017 केस की जीत हुई। ऐसे में पीड़ित अभ्यर्थी जो केस के सिलसिले में आगे बढ़ना चाहते हैं उनसे निवेदन है कि सलाह मशवरा के बाद ही आगे बढ़ें। किसी को भी पैसा देने से पहले सोच ले, समझ ले, क्योंकि पिछले दिनों अभ्यर्थियों को ठगा गया था और बहुत सारे अभ्यर्थी अभी भी हमारे पास कॉल करते हैं कि 2017 केस में अगर पहले आपसे सलाह लिया होता तो हम बच जाते, क्योंकि कुछ अभ्यर्थियों ने आनन फानन में पैसा इकट्ठा करके केस कर दिया और केस आगे चलकर डिसमिस हो गया। siksha sudhar rojgar आपके साथ है और आपके हर लड़ाई को आगे बढ़ाना चाहता है, क्योंकि शिक्षा में सुधार हो, सभी के पास रोज़गार हो, ये हमारा नारा है। आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, जब हम 1 अप्रैल 2019 को केस जीते थे तो पटना के कई प्रमुख अखबारों ने खबर छापी थी, टीईटी के गलत प्रश्नों के मिलेंगे अंक, और ये जजमेंट हमारा हुआ। और अब हम चाहते हैं कि STET 2019 पीड़ित आगे कोई भी कदम बढ़ाए तो बहुत सोच समझ के और संतुलन के साथ बढ़ाए, क्योंकि केस करना आसान है पर केस को चलाना मुश्किल है। 2019 पीड़ित अभ्यर्थी जो आगे बढ़कर अपनी मांगों को लेकर पटना हाईकोर्ट में जाना चाहते हैं, सलाह मशवरा ज़रूरी होता है, इसलिए आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उस पर क्लिक करके व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़े। साथ में जो संपर्क सूत्र हमने दिया है उस पर भी आप संपर्क कर सकते हैं, पर गलत निर्णय ना ले, किसी के बहकावे में ना आए और ना ही किसी को बेवजह आप आर्थिक रूप से कमज़ोर होकर उनको मदद करें, क्योंकि पिछले दिनों हमने ये देखा है कि बहुत सारे अभ्यर्थी पैसा उगाही करके अभ्यर्थियों को वहीं पे लटका कर छोड़ देते हैं। कई केस 2017 बिहार टीईटी के हैं जो डिसमिस हुए हैं और डिसमिस होने का मुख्य कारण एक ही था, केस को सही ढंग से नहीं रखा गया। ऐसे में आप पीड़ित अभ्यर्थी अभी नए हैं और जोश में आकर अपना होश न खो दे। आगे जो भी करना है सोच समझकर और सही दिशा में और सही निर्णय के साथ करें। 2017 बिहार टीईटी केस में जीत के बाद भी आज हम अवमानना का केस लड़ रहे हैं बीएसईबी बोर्ड के खिलाफ, क्योंकि बीएसईबी बोर्ड ने हाई कोर्ट के जजमेंट को मानने से इनकार किया है। अब फिर से हम हाई कोर्ट में हैं और दोबारा ये केस चल रहा है और आज भी इसकी लिस्टिंग थी और 16 अक्टूबर को इसकी सुनवाई फिर से होगी। SIKSHA SUDHar rojgar, बदलाव की नई आवाज़, शिक्षा में सुधार हो, सभी के पास रोजगार हो। धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए, कीमती समय देने के लिए।